दोस्तों यह है एंपलीफायर का सरक można च्रसाट है देधा संदालीस का हाई-फा़र एंपलीफायर सरकट केट है इसको हम जो है ऑपन करने वाले हैं यह निउ सरकट है मैं आपको उपन करके दिखाता हूं इसमें क्या तब्ली आई है Eğer इसके जो है बेस वगएरा या सौॉर्ड कितना अच्छी क्वाल्टी का है दोस्तो हम इसको अउपन कर लेते हैं इसको मैं डबे से निकाल लेता हूँ दोस्तो इसको मैंने डबे से निकाल लिया है यो मैं आपको दिखाता हूँ इसके यह जो कपस्टर है यह बहुत बड़े उन्होंने लगा दिया है यह 50V का कपस्टर लगाया है यह 50V और यह भी 50V का है यह अब देख लिए कितने बड़े साख के लगे हुऊ है और शाथ में यह जो है छोटे कपस्टर है यह 63V और 200uf हैं और ये जो बड़े हैं ये हैं 50 volt 3300 UF और यहां पर जो है ये लगए हुए हैं D1047 के AC यह चार लगए हुए हैं डबल AC सरकूर्ट है तो दोस्तों यह आप इसका जो है connection यहां पर लगते हैं 25 Volt AC transformer का यहां पर भी 25 Volt AC transformer का लगना है यहां पर लगनाए, गरोंड का प्रोस्पर्मर का ठीक है दोस्तो, यहां पर जो है यह आप देख भी लेंगे यहां पर लिखा हुआ है, लेकर फिर भी मैं आपको बता देता हूँ यह जो हम कनेक्शन लेंगे बेश से तो यह वो कनेक्शन है लेफ्ट राइट और यहां पर ग्रॉंड का दर्म्यान में ग्रॉंड का साइड पर लेफ्ट और दूसरी सेरबार राइट का तो दोस्तों यह कनेक्शन इसके हो गए इस तरह के दोस्तों गर आपको किसी बात की भी समझ नहीं आए तो वो खुझे आप कमेंट करके पूछ सक यह आप देखनें यह पहले वाले सरकट में नहीं होते थे चोटे छोटे उते हुए उन्होंने काफी बड़े करके लगा हैं इसका जो बेस और सौट है वो काफी अच्छी कवाल्टी में होगा तक रीबानी मैंने इसको पहला हाल तो नहीं चलाया मैं जब बना कर इतने बड़े कवेस्टर एक्सके लगे हुआ हैं तो उसके मुकाबले में सौट इसका काफी ज्यादा होगा यह वाले कवेस्टर भी बड़े लगा हैं उन्होंने यहां पर आप देख लें यह सो वोल्ट के लगे हुआ हैं बाईस यूएफ के हैं दोस्तों अमीद करता हूँ आपको यह चोटी सी वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लेक कर देना और कोई बात